नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ हिस्ट्री का फैन Suhas Jahagirdar. आज के इस वीडियो के लिए हमने एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक चुना है और वो है आलू या बटाटे का इतिहास। चाहे वो महाराष्ट्र का Batata Vada हो या पंजाब का आलू पराठा, आज हमारे भारतवर्ष में आलू एक स्टेपल डाइट बन चुका है और आलू के बगैर हमारी कई सारी रेसिपीज अधूरी है। पर ये आलू हमारे देश में आया कहाँ से? आइए जानते हैं आलू के इस सदियों के सफ़र की रोमांचक कहानी। दोस्तों, केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में उत्पादन और उपयोग के मामले में आलू का नंबर आता है चार। गेहूं, मक्का और चावल के बाद नंबर आता है आलू का। विश्व में सबसे ज़्यादा आलू की पैदावार होती है चीन में और उसके बाद नंबर दो पे है हमारा प्यारा भारत। लेकिन दोस्तों, मनुष्य के खाने में आलू की शुरुआत ना तो चीन में हुई है और ना ही भारत में। वो हुई है इन दोनों देशों से बहुत दूर बसने वाले साउथ अमेरिका में स्थित आज के पेरू और बोलीविया नाम के देशों में। मनुष्य की आलू से सबसे पहली मुलाकात इन्हीं देशों की पहाड़ियों में आज से करीब करीब दस हजार साल पहले हुई। ये वो दौर है दोस्तों जब भारत में इंडस वैली सिविलाइजेशन की अभी शुरुआत ही हो रही थी और यही वो समय था जब मनुष्य ने खेती करने की भी शुरुआत की थी। पेरू और बोलीविया के बॉर्डर में बसे एंडियन की पहाड़ियों में टीटीकाका नाम का एक बड़ा तालाब है। उस तालाब के आसपास बहुत सारे आलू के पौधे थे। उस समय वहाँ जो मनुष्य रहते थे उनको Inka Tribe के नाम से जाना जाता है। ये इंका लोग ही हैं जिन्होंने सबसे पहले आलू को चखा और आलू के गुणों को सराहा। जब उनको आलू के उपयोग समझ में आ गए तो उन्होंने बड़े पैमाने पर आलू की खेती करना शुरू किया। इंका लोगों के खेती के तौर तरीके देखकर आज भी बड़े-बड़े लोग दंग रह जाते हैं। इस तरह आलू ने मनुष्य के जीवन में प्रवेश किया। अब दिलचस्प बात यह है कि जो साउथ अमेरिका का भाग है वो पंद्रहवीं सदी तक बाहर की दुनिया से पूरी तरह से अनजान था। जब पंद्रहवीं सदी में कोलंबस वहां पहुंचे तब उस भूभाग पर दुनिया की नज़र पड़ी और पूरे यूरोप से लाखों लोग अमेरिका में जाकर बसने लगे। उसी दौरान यूरोपियन लोगों की मुलाकात आलू से हुई। उनका भी दिल आलू ने जीत लिया। लेकिन इसी हिस्ट्री की एक दर्द भरी साइड ये भी है कि इंका लोगों ने यूरोपियन लोगों का विरोध करना शुरू किया, क्योंकि यूरोपियन लोग अमेरिका की पूरी भूमि पर अपना कब्जा बनाना चाहते थे। यूरोपियन लोग संख्या में तो ज़्यादा थे ही और उनके पास मॉडर्न हथियार भी थे। अस्तित्व की इस लड़ाई में Inka Tribe तो लगभग ख़त्म ही हो गई, लेकिन जाते-जाते वो दुनिया को दे गए एक अनमोल तोहफा, आलू। फिर जहाज़ों में भरकर आलू और आलू के पौधे यूरोप में लाए गए और धीरे-धीरे बड़े पैमाने पर यूरोप में भी आलू की खेती शुरू हो गई।
19वीं सदी तक आलू पूरे यूरोप में लोगों के खाने का हिस्सा बन चुका था। इसी समय यूरोप में बसे आयरलैंड पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया। सामान्य लोग काफ़ी हद तक गरीबी की शिकार हो गए थे। इस गरीबी में उनको सबसे बड़ा सहारा था तो सिर्फ आलू का। लेकिन दुर्भाग्यवश 1844 में आलू की पूरी फसल लेट ब्लाइट नाम से जाने जाने वाली इन्फेक्शन की शिकार हो गई। ये इन्फेक्शन कुछ इस तरह फैल गया था कि एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन साल तक एक भी आलू पूरे देश में खाने के लायक नहीं बचा था। जो समाज पूरी तरह से आलू पर निर्भर था वो भूखमरी की शिकार हो गया और लगभग 10 लाख लोगों की उस भूखमरी की वजह से मौत हो गई। इतिहास में इस घटना को Potato फेमिन के नाम से जाना जाता है। आइए अब बात करते हैं भारत के बारे में। लगभग 400 साल पहले तक भारत के लोग आलू का नाम तक नहीं जानते थे। आलू को सबसे पहले भारत में लेके आए Portugese. लगभग 1615 के आसपास मुगल सम्राट जहांगीर के समय में Portugese, अंग्रेज और डच लोगों ने भारत की भूमि पर व्यापार की वजह से पहली बार कदम रखा और जैसे जैसे उनका भारत पर प्रभाव बढ़ते गया, वैसे वैसे आलू की पैदावार भी देश में बढ़ती गई। हमारे देश में आज भी कई भागों में आलू को Batata के नाम से संबोधित किया जाता है। ये Batata शब्द जो है ये मूलतः Portugese शब्द है। Portugese भाषा में भी आलू को Batata कहा जाता है। आज आलू भारत की खाद्य संस्कृति का अविभाज्य भाग बन चुका है। इतना ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में आलू के उत्पादन में चीन के बाद भारत का ही नंबर आता है। आज के बाद जब भी आपकी थाली में आलू आएगा तो ये दस हज़ार साल का सफ़र और इंका लोगों को ज़रूर याद कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आलू और मनुष्य के रिश्ते की यह कहानी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।